पाकिस्तान के एक फाइल स्टार होटल में आतंकी हमला तीन आतंकी धेर पाकिस्तान से एक बड़ी खबर सामने आई है जहां आतंकियों ने एक पांच सितारा होटल को निशाना बनाया है आतंकियों ने इस हमले को बड़ुचिस्तान प्रांथ के एक वाजशेत्र में स्थीत होटल पर अंजाम दिया जानकारी के अनुसार इस दोरान आतंक वादियों और सुरक्षाबरो कर्मियों के बीच भीशन गोली बारी हुई जिसमें हमला वरो सही चार वैक्ती मारे गए के बीच मुटभेर जारी है इस से पहले इस हमले की अभी तक किजी सम्मूर ने जिम्मेदारी नहीं ली है स्थान या पुलिस के अनुसार हतियार बंद आतंक के स्थान या समाय नुसार चार बच की पचास मिनट शाम को होटल में गुसे और गोली बारी की इस दोरान होटल कर्मियों के साथ या सपास के लोगों ने भी गोली की आवाजे सुनकर पुलिस को सुचित किया सुचना पर पुलिस के साथ ही नौसेना और सेना के जवान भी मौके पर पहुँच गए थे होटल में आमतोर पर वैपार और अवकाश पर आये याती रुपते हैं यहां होटल गवादर में वेस्ट से भी दक्षीनी में बिश हार्बर रोड पर कोई ए बातिल में इस्थीत है प्रैंटी और कॉर करमियों ने होटल की घेरा बंदी कर दी पलूचिस्थान लिब्रेशन आर्मी ने लिए वादर में पांस सितारा होटल पर आतंकी हमले की जिम्मेदारी पाकिस्तान के अशांत बर्चुस्तान प्रांत में बंदर गाश शहर गवादा स्थीद एक पांच इतारा होटल पर कुछ सस्त्रा आतंक वादियों ने शानिवार को हमला कर दिया वहीं मीडिया जानकारी के अनुसार आतंकियों ने एक सुरक्षा गाड को गोली मार दी जिससे उसकी मौत हो गई है सुरक्षा गाड आतंकियों को होटल में गुसने से रोकने की कोशिश कर रहा था हमले की जिम्मेदारी बल्चुस्तान लिबरेशन आर्मी ने ली थी कॉंडिनेटर होटल में तीन से चार्श शस्त्र आतंक वादियों के गुसने के बाद गोली बारी जारी है सुचना की अनुसार मंत्री जहूर बुलेदी के हमाले से कहा कि होटल में रूके सभी विदेशी एवर स्थान या मेहमानों को सुलक्षित निकाल लिया गया है तो MNS News Lab की खपर देखने के लिए आज प्ले स्टोर से MNS हिंदी आप डाउनोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर धन्यवाद